पूर्वोत्तर रेलवे की ओर से गोरखपुर लखनऊ गोरखपुर के बीच संचालित होने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस शुक्रवार से शुरू हो जाएगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना करेंगे। ट्रेन का नियमित संचालन आगामी 9 जुलाई से होगा, जिसके लिए रेल मंत्रालय ने समय सीमा सारणी जारी कर दी है। अयोध्या जंक्शन पर ट्रेन का दो मिनट का ठहराव होगा। शुक्रवार को अयोध्या में ट्रेन का स्वागत किया जाएगा, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोरखपुर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे, जिसकी तैयारी भी तेज कर दी गई है। उत्तर प्रदेश के नोएडा में एक सॉफ्टवेयर कंपनी में भीषण आग लग गई। आग के बाद आसपास अफरा तफरी मच गई। मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौजूद रहीं। बताया जा रहा है कि जिस कंपनी में आग लगी वह नोएडा के फेस वन क्षेत्र सी फाइव फोर सेक्टर टू में स्थित है। आग की वजह से पूरी कंपनी जलकर खाक हो गई है। आग इतनी भयंकर थी कि आसमान में काले धुएं का गुबार दिखने लगा। नोएडा सेक्टर उनतालीस के जिला अस्पताल के दूसरे फ्लोर पर अचानक फॉल्स सीलिंग गिर गई। गनीमत रही कि जिस समय हादसा हुआ वहां कोई मरीज नहीं था। अस्पताल में बड़ा हादसा हो सकता था। जानकारी के लिए आपको बता दें कि नया जिला अस्पताल 519 करोड़ की लागत से बनकर तैयार हुआ है। पहाड़ों से लेकर मैदानों तक भारी बारिश के कारण सब्जियों की फसलों को भारी नुकसान हुआ है। इस कारण सब्जियों का आवक मंडी में आधी रह गई है। यही वजह है कि टमाटर के बाद अब फूलगोभी, शिमला मिर्च और बीन्स भी सौ रुपए के पार बिकने लगे हैं। वहीं आढ़ती मान रहे हैं कि इस बार महंगी सब्जियों का दौर लंबा चलेगा। अयोध्या के नवीन सब्जी मंडी में हर रोज औसतन पाँच से सात ट्रक टमाटर आता था, जिसकी आवक अब दो से तीन के आसपास रह गई है। राजधानी की अन्य थोक मंडियों का भी यही हाल है। देवरिया मेडिकल कॉलेज के पड़ागढ़ में शराब के नशे में सिपाही घंटों जमीन पर अचेत अवस्था में पड़ा रहा, जिसके चेहरे पर काफी चोट के निशान हैं। सिपाही की हालत देख लोगों ने सदर कोतवाली पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने शराबी सिपाही को उठाकर थाने लाई। होश आने पर सिपाही ने अपना नाम शिवम उपाध्याय बताया, जो कुशीनगर जनपद के रामकोला थाने पर तैनात था। वहीं कुशीनगर जनपद के पुलिस अधिकारियों ने बताया कि यह सिपाही कुछ दिन पहले रामकोला थाने से सस्पेंड है। अभी शराबी सिपाही पुलिस लाइन में है। औरैया में दोस्तों के साथ अर्धनिर्मित तालाब में नहाने गए 19 वर्षीय विजय कुमार की पानी में डूबने से हुई मौत। घटना की जानकारी घर वालों को हुई है। घर में मचा कोहराम। ग्रामीणों द्वारा घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। घटना स्थल पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। कार्रवाई में पुलिस जुट गई है। औरैया अछल्दा थाना क्षेत्र के सराय खाती का मामला है। ग्रामीणों की मांग, प्रधान तालाब के आसपास कराए सुरक्षा, अगर नहीं होगी तो सुरक्षा तो ऐसे होती रहेगी दुर्घटनाएं। वनकर्मी द्वारा शिकार के शक में युवक की बर्बरता पूर्वक लाठी से पिटाई मामले में Viral Video के बाद पीड़ित युवक के परिजनों की तहरीर पर हलिया थाने में पुलिस ने वन विभाग के चार कर्मचारियों पर मामला दर्ज किया है। मारपीट का मुकदमा आगे भी कार्रवाई की जाएगी।
सिद्धार्थनगर जिले के ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन ने यूपीएससी, जेई एडवांस और नीट में सफल छात्र छात्राओं को सिद्धार्थनगर गौरव सम्मान से सम्मानित किया है। सिद्धार्थनगर जिले के विभिन्न परीक्षाओं में उत्तीर्ण करीब 30 मेधावी छात्र छात्राओं को सिद्धार्थनगर जिले के जिला अधिकारी संजीव रंजन, पुलिस कप्तान अमित कुमार आनंद, मुख्य विकास अधिकारी जयेंद्र कुमार के कर कमलों द्वारा प्रशस्ति पत्र और मोमेंटो देकर सम्मानित किया गया है। वाराणसी के सांसद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्विदिवसीय यात्रा पर पूर्वांचल में सौगात का पिटारा खोलेंगे। पीएम काशी को 12,100 करोड़ रुपए की परियोजनाएं देंगे। इसमें रेलवे समेत केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की परियोजनाएं शामिल हैं। एसपीजी ने कार्यक्रम स्थलों का जायजा लिया है। सुरक्षा टीम आज सड़कों पर फ्लीट और हेलीकॉप्टर रिहर्सल करेगी। वहीं पीएम मोदी लाभार्थियों को पीएम स्वनिधि के ऋण, पीएम एवाई ग्रामीण घरों की चाबियां सौंपेंगे। आयुष्मान भारत कार्ड भी वितरित करेंगे। इससे 5 लाख पीएमएवाई लाभार्थी होंगे। लाभार्थियों को पीएम स्वनिधि ऋण वितरण और दो दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए आयुष्मान कार्ड वितरण के कार्यक्रम की शुरुआत होगी। प्रधानमंत्री जल जीवन मिशन के तहत 550 करोड़ से अधिक की लागत से बनने वाली एक सौ बानवे ग्रामीण पेयजल योजनाओं का भी शिलान्यास करेंगे। बरेली में रात में बारिश हुई। गुरुवार सुबह से आसमान में बादल छाए रहे, फिर 10 बजे से आसपास बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे में 18 मिलीमीटर बारिश की संभावनाएं दर्ज की गई हैं। वहीं सुबह के समय न्यूनतम तापमान 22 डिग्री रहा है। दिन में अधिकतम तापमान 35 डिग्री पहुंचने का अनुमान है। हवा में आर्द्रता 75% है। अगले 24 घंटे में अलग-अलग स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। आज हवा 9 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी।